नमस्कार दोस्तों इलक्टिसियन स्किल्स योटूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपके लेके आए हैं कुछ अलग वीडियो जिसमें हम आपको सिखाएंगे आज एक्स्टेंशन बोड कैसे बनाया जाता है यह जो टॉपिक है आज हमारा असिस्टेंट इलक्रिशन क इसके उपर हमें आज एक वीडियो बनाया है जिसमें हाज हम बताएंगे आपको एक्स्टेंशन बोड का कैसे बनाया जाता है उसके लिए क्या मैटेजियल ज़रूत होती है और क्या क्या टूल्स की उसके लिए हमें अवशकता पड़ेगी तो टूडे वी लर्न आज हम यह शीकें और से बनाइब हमें चैक आएवरी इसौकेट नेक्ट विट वन वर घृ परत्यक्स को हम्हा मिष्षे से करेंगे और यह बीया टार्स हों कर रहा है या नहीं तो सब से पहले आता है यूस्फोल मैटेश्ट क्या क्या हम इसके लिए मैटेडियाल यूज लेंगे सब से पहलाता है five pen two five pen socket six ampere और two one way two one way switch six ampere one switch seat two plus two जिसमें two five pen socket and two switch हुआ जाए one wooden box four by seven का and wire has by requirement आप सकता कि अनुशार हम वायर लेंगे वायर हमारा दो color का होगा एक तो neutral के लिए हम लेगे black color का और फेश के लिए yellow या red या blue तीनों में से positive color का हम उसले यूसे सकते हैं यह हम practical जो कर रहे हैं यह work जो हम कर रहे हैं इसके लिए हमें क्या क्या तोस्कि रिक्वाइर होगी सबसे पहला को स्कूरु ड्राइबर फेच को खोलने के लिए साइड क Karmaja वायर को काटने के लिए और वायर को छ्यक्याइन के लिए यह टूल्स हमारे रिक्वाइर होंगे इस पर प्रैक्टिकल को करने लिए अभी आप देख रहे होंगे एक उपर हमने एक वूड़न वोक्स है साइड में कॉम्बिनेस प्लायर और साइड में इसको ड्राइवर है और यह प्लेट है इसमें हमने फाइपिन सोकेट हैं टू वन लगा रहे हैं यह हम फाइपिन सोकेट के अंदर न्यूटल वायर लगा रहे हैं जिसको हम दोनों फाइपिन सोकेट में न्यूटल के टर्मिनल पर हम इसको कनेक्ट कर देंगे जैसे हम इसको कनेक्ट करेंगे तो हमें एक चीज़ का दियान रखना है जो हम वायर को चेल रह हुआ कर दिया है अब हम एक common लेंगे जो दोनों वे में नीचे वाले टर्मिनल पर इनको फिक्स कर देंगे जैसे हम दखें की आप सिइथे होंगे हमने इसको इसक्रू डायवर की सायता से पेचा को टाइट कर दिया है जैसे हम इसके दूसरे screw driver साहतर से दूसरे one way switch पर इसको fix कर देंगे जैसे हमने इसको fix कर दिया अब हमारा जो switch है switch को आप हम उपर वाले terminal को इसमें 5-pin socket में इंस्टॉल करेंगे जिसो स्वीच से कनेक्ट रहेगी वैसे हमने देखा है कि यह यलो कलर का वायर है यह हम फेज के लिए ले रहे हैं और न्यूटल जो है हमने ब्लेक कलर का इस्तमाल करेंगी तो अब ही आप देख लेगें स्वीच के अंदर जो लगा हुआ वह फेज का वायर है यह हमें आज से बता रहा हूं और यह जो लंबा वायर है जिस फाइब सुकेट में अब अले से लगा हुआ यह न्यूटल का है अभी हम फाइब सॉकेट के जो लास्ट वाले टर्मिनल आइसको एक को वन्वे स्वीच के उपर वाले टर्मिनल से है अगरी हम इसमें जो वायर है अभी हम लगा रहा है कि वनिवे स्वीच से वाइब फाइब सॉकेट में लाइन वायर dış प्रस का जो वायर है उसको इंस्यों कर रहे हैं जैसे हम इसको लगा देंगे यह आमने अभी लगा दिया है अब केवल हमें इसमें ऐत धर्था साफ्ल स्थिधा है। उसमें नीचे कि तरब मी अब आप देख रहे होंगे reparिपन स्वाइट में व्लाकर क्यों लगाय क्यों कि ये निव्यूट Cats अिया है इस लिए इसमें ब्लैक। का वायर दोनों स्विच में हम कोई से में भी लगा सकते हैं परंतु लगाएंगे उसी पर जहां पर हम ने उसमें कोमन किया तो देखिए अभी आप हमने इसमें यह लगा दिया तो वैसे हमारा यह एकस्टेंशन बोर्ड जो रेडी हो चुका है तो अभी आप देखेंगे इसको अभी हमने दो दार बाहर निकाल ले हैं वाकी यह जो हमारा एक्स्टेंशन बोडर वो बन करके त्यार अब हमें बारी आती है पारे इसको चेक करने की तो ऐसे हमने एक बलब लिया है जिसमें सिंपन नोड चाइंड पिर कर तुपर लगा कि हमने इसको राखा । अब हम इसको चेक करेंगे 5-pin socket को दोनों को यह दो तार है मेरे हाथ में एक दोनों बोड के जो हमने अभी यूज करे थे यालो कलर का एंड ब्लेक कलर का तो अभी आप देख रहे होंगे हम भी हमने यह extension बोड में इसमें 5-pin socket में इसको लगा दिया है व्लग को switch जलाएंगे जैसे हमारा ब्लग जल गया इसका मतलब हमारा प्रैक्टिकल सक्सेज हो गया वैसे हम दूसरे वाले में लगा के देखेंगे दूसरे वाले में बलाके देखेंगे ब्लोग चल रहा है इसका मतलब हमारा जो प्रैक्टिकल है वो बिलकुल सही है सक्सेज हो गया ऐसे ही हमारे और वीडियो के लिए दोस्तों आप हमारी चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, यो सेर्ज करना न बोला, थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद आपको, तो ऐसे ही आप हमारे और वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कॉमेंट बुक्स में लिख के बता सकते हैं उसे पर हम आपको वीडियो त्यार करके दे दें हैं थेंक्यू दोस्तों बंगे बात